अस्ट्रेलिया जुलाईन टेक दी गल करें जा रहे हैं स्टूडेंट जडे रीसेंट पासओट ने प्लस टू कार ली है और मैंड बना रहे हो अप्लाई करनों लेके था तो अडेली ये खास ओते वीडियो है इक-इक गल तुसी ते आना सुननी ते समझनी है क्योंकि जदो आप अगाल अस्ट्रेलिया स्टडी वीजा दी कर दे हैं तो उते एक वी गलती जो है रिफ्यूजल दा रूप ले सकती है तो आड़ी एक वी गलती ना होवें इसे लिए ये वीडियो लेके आने हैं तो आनो अवेर कर दे हैं तो आड़े तक पहुंचाने है तांके स्टूडेंट्स बिना किसी रुकावर दे अपना रस्ता पार कर दे हो या अपना वीजा जरूर हासल कर सकन स्वागते जी सारें दा मेहा हर्जोत कार और अस्ट्रेलिया जुलाई इंटेक नो लेके डिटेल वीचे इंफरमेशन तो आड़ना सांजी करनगे नविगेटर्स ओवरसीज तो वीजा एक्सपर्ट मिसिस वीना गोईल मैम सा देनाल ने बहुत बस्वागत है मैम सा श्रीकाल सा मैम आप अस्ट्रेलिया सेड़ी वीजा दी गल का रहे हैं इते स्टूडेंट्स नो तुसी केड़ी-कड़ी गल्लान दाते आन रखन ली कहना चाहोगे और हद कदो तक उनना अप्लाई कर देना चाहिए कि ते एना ओवे स्टूडेंट डिले जादा कर जाए ते देरी बहुत जादा उनना पारी पह जाए देखो में देविचे चाल रहे हैं और इस टाइम जेड़े भी स्टूडेंट 23 पास आउट है यह उना देको लास्ट मोग है ओधे बाद अप्लाई नहीं कर सकते जद्धा में हर प्रोग्राम चेदा असरी है तड़ी परसंटेज ठीक होने चाहिए ठीक है फिनेंशल डेक्यमेंट ठीक होने चाहिए इंकम टेक्स रेटर्न ठीक होने चाहिए और जा अकेडमिक तड़ी ठीक है फिर तुसी जरूर अप्लाई करो दिस इस दर लास्ट टाइम आफ्टर दाट तुसी 23 पास आउट वाले किसी होर कंट्री कर सकते हो बट अस्ट्रेलिया देवस्ते तड़ेवस्ते मुश्कल होगा क्योंकि एक साल तो ज्यादा गैप अस्ट्रेलिया अलोन नहीं करता हूं तुसी जा नॉन मेडिकल दे स्टूडेंट हो बैंट टोड़ी 6.5 है नॉट लेस देन 6 है परसंटेज 60 प बहुत सारी लेवल वन युनिवरस्टी है जेड़ा कि ओम मंग दिया 65 परसंट आल्ट शिक्स बैंड इच उन्हादी भी रेंकिंग लेवल वन युनिवरस्टीयां चांदी है फैनेंशल डेकिमेंट तो ठीक होने चाहिए उन्हादा भी वीजा सक्सेसरेट बहुत ज्याद अधर नहीं होना चाहिदा है जिए प्लस्टू स्टूडेंट्स 23 पास आउट वस्ते यह बार बार दस्कें लाश्मोंकर 24 वस्ते जड़ा है यह मेजर इंटीक है ओधे वस्ते फिर फैब आएगा फैब विच अनना ज्यादा नहीं जड़ा तड़कुल जड़ा कहना जड़ी दे हो गया ओना इट दे विच भी बहुँ जड़ा है इट दे विच गेम दे होगे गेम डेल्पमेंट हो गया देन आ साइबर स्क्योर्टी हो गया डेटर अनले सिसों क्लावड कम्पेटिब आटिफिशल इंटालिजेंस बहुत सारे कोर्सेज और भी एद नहीं ज करनी होवाइब टसी की बहुट क्योंकि जड़ बच्चे दे सदे को केडमिक कान्गे केडमिक डेक्यमेंक डेक्यमेंट थेट जाइँ कर देंग बंच ए बन duas know ज्यादा है तो तो पर कर दिया और केड़ी कोर्स दे विचे इंप्लाइमेंट अपर्चुनिटीज जादा है और केड़ी कोर्स करके तो उन्हों जड़ा क्योंकि GST जड़ा नमा आया जीटी दी जागा ओदे विचे चार कोश्चन बड़े इंपार्टेंट है तुस्सी एकनामिक टाइस किया तो डी कंट्री देना कौन तो नो स्पांसर कर रहे है क्यों एक कोर्स करना चाहरे हो एक कोर्स करके जड़ा फ्यूचर चात तुसी की करो कि यह चीजां तोड़ी बड़ी क्लियर होनी चाहिए जए यह सारी चीजां क्लियर है तोड़ी वीजेच एक परसंट भी प्रॉब्लम नहीं है डरन तो अस्ट्रेलिया दी कोई जरूरत नहीं है नैचुरल एक नेगेटिव वेव आंदी है बट उना दे वास्ते जनादी फ फाइल वाले भी गए है नो डाउट बट क्योंकि होन बच्चे काट अप्लाई कर रहे है डर के तो अच्छे प्रूफाइल वाले बच्चे जड़े अप्लाई करेंगे उना दा वीजा क्योंकि यह जड़ा सदे कुल डैटा आया है ओदे विचे है कि 70 परसंटों पर वीजा बिल्कुल बिल्कुल सही गाला है सो हुन अगर आपा हुन दी भी गाल करिये ता वीजा आने शुरू होए पहिने ऐस्ट्रेलिया तो ते हुन जड़ा स्टूरेंट है बिल्कुल भी देरी ना करें टाइमली सही ऑप्शन्स देना तुसी अपलाई कार सागदे हो फंड्स आ नंबर डिस्प्ले है नविगेटर्स ओवर सीजर्स ओपर कॉल करो पूरी जानकारी लो और राइट प्रसेस देनाल ही अगे वदो बहुत बहुत थैंक्स मैं मैं पूरी इंफोमेशन स्टूरेंट्स दना सांजा करें दे लही ते अगो भी स्टूरेंट्स लही इसे तरह न झाल झाल